हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आज हम आपके साथ जो मिल रहे हैं एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ मिल रहे हैं। तो जैसे कि भाई मोस्ट अवेटेड हो रखा था कि CUET का फॉर्म, रजिस्ट्रेशन फॉर्म कब आउट होगा। कभी कहा गया 26 फरवरी को होगा, 26 फरवरी शाम तक इंतज़ार करते रहे और फाइनली जो है ना कल 27 को इवनिंग में एनटीए ने CUET के लिए जो है ना रजिस्ट्रेशन फॉर्म आउट कर दिया है। और आपका जो रजिस्ट्रेशन की डेट रहेगी वो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फेब से लेकर के twenty six of March up to eleven fifty P M. दोबारा रिपीट कर रही हूँ, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फेब से लेकर के twenty six of March up to eleven fifty P M, ग्यारह बज के पचास मिनट तक। उसके बाद एक ही मोड रहेगा, that is online mode only. कोई भी ऑफलाइन मोड में इस फॉर्म को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। ट्वेंटी सिक्स मार्च को, ट्वेंटी सिक्स मार्च, मार्च को जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म क्लोज हो जाएगा, उसी के साथ में ट्वेंटी एट्थ मार्च और ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को आप अपने जो भी पर्टिकुलर्स हैं उसमें जो टोटली फॉर्म भरा होगा वो दोबारा साइट पे अपलोड होगा, वहाँ आप उसमें करेक्शन कर सकते हैं। करेक्शन करने के लिए आपको कितने टू डेज दिए जाएँगे। उसके बाद में थर्टीएथ ऑफ अप्रैल को, थर्टीएथ ऑफ अप्रैल को आपको जो अनाउंसमेंट ऑफ सिटी सेंटर रहेंगे वो कर दिया जाएगा कि आपको जो है ना, जैसे कि आप अपनी चॉइस फिल करते हो तो कौन से कौन सा सेंटर आपको देना है, इस तरह से। जैसे आपने देखा होगा अब जेई का एनटीए ने जो है ना ट्वेंटी फर्स्ट जन के आसपास में सिटी अनाउंस कर दिए थे कि आपका नोएडा में है, आपका दिल्ली में है, आपका जहाँ कहीं पर भी है। लेकिन उसके बाद में ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को उन्होंने क्या करा था, रोल नंबर रिलीज़ करे थे और सिटी का जो बिल्कुल सेंटर था वो रिलीज़ करा था। अब उसके बाद में क्या है, आपको जो है ना सिक्सटी क्वेश्चन में से फिफ्टी आपको अटेम्प्ट करने हैं, आपको थ्रू आउट अपनी प्रिपरेशन अच्छे से करनी है। और दूसरी बात, जब आपका एडमिट कार्ड है वो रिलीज <clears throat> हो जाएगा सेकेंड वीक वीक ऑफ मे तक, सेकेंड वीक ऑफ मे तक registration form sorry admit card आपका रिलीज हो जाएगा। आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो एनटीए के जो <clears throat> official website है उससे। और आपका जो एग्जामिनेशन रहेगा वो रहेगा फिफ्टींथ ऑफ मे से थर्टीएथ ऑफ मे के बीच में। तो आप अपना जो है ना ऑनलाइन मोड के अंदर ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ऑनलाइन मोड के अलावा कोई भी अदर मोड को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो आप किसी भी फेक जो साइट्स हैं उनसे दूर रहें और अपनी सिटी को ढंग से सेलेक्ट करें, अपनी लैंग्वेज को थर्टी थ्री लैंग्वेज में ये एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाएगा। तो आप ध्यान से अपना जो भी है उसको अच्छे से सेलेक्ट करें, अपने पर्टिकुलर्स करें। और भाई देखो एक बात बताऊं आपको, मैंने क्या करा था, बहुत से बच्चों को बोला कि आप पहले अपना रजिस्ट्रेशन करा लो तो it might be possible कि आपको किसी तरह की डिफ़िकल्टी ना हो। लेकिन आपको एक बात बता दूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। जिन बच्चों ने सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करा था उनका नोएडा भेज दिया, किसी ने बाद में करा था उसको दिल्ली सेंटर मिला। तो भैया इनका क्या तरीका है वो उसके बारे में मैं कुछ भी नहीं कह सकती। तो जो CUET से रिगार्डिंग जितने भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी, हाँ दूसरी बात जो क्राइटेरिया है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो ट्वेल्थ पास के बाद में होना चाहिए। और एक स्टूडेंट कितनी बार इसके एग्जाम दे सकता है उसकी कोई भी लिमिट नहीं है। आप जितनी बार भी चाहें एग्जाम दे सकते हैं, ऐसा कोई क्राइटेरिया इसमें पर्टिकुलर नहीं दे रखा। लेकिन इसमें CUET में अपियर होने के लिए सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपका ट्वेल्थ क्लास से पास आउट सर्टिफिकेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। और इस बार तो आप जैसे इसने ट्वेल्थ क्लास के जो रोल नंबर इशू करे हैं वहाँ पर भी क्यूआर कोड और सब कुछ स्कैनिंग साथ साथ में ही सब कुछ हो रहा है। तो आप अपने जो भी फॉर्म भरें वो ध्यान से भरें। एक बार रिकैप्चुलेट दोबारा कर रही हूँ, छब्बीस फरवरी से लेकर सत्ताईस फरवरी से छब्बीस मार्च तक आपका फॉर्म आपको भरना है। अट्ठाईस और उनतीस दोनों डेट में आपको अपना करेक्शन कर देना है पर्टिकुलर में अगर कोई हो तो। तीस को जो है ना आपको सिटी सेंटर के अनाउंसमेंट हो जाएगी और सेकंड वीक ऑफ फेब के अंदर एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो और पंद्रह मई से लेकर के तीस मई तक आपका एग्जाम होगा। तो all the best to all of you. बहुत अच्छे से अपना फॉर्म को भरना है और कोई इन्फॉर्मेशन हो तो आप Usha Sangwan English Wali पे विजिट करें। टाइम टू टाइम आपके अपने टीचर पूरी कोशिश करती है कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे। और एनटीए ने जो प्रॉपर वेबसाइट के साथ में जो भी इन्फॉर्मेशन इंस्ट्रक्शंस जो दिए हैं वो मेरा चैनल है टेलीग्राम चैनल, उसके ऊपर मैं <clears throat> Usha Sangwan English Wali के नाम से ही आपको टेलीग्राम चैनल मिलेगा। तो आप उस टेलीग्राम चैनल के ऊपर विजिट करके देख सकते हैं। तो वो सारा फॉर्म, और जिन बच्चों के पास मेरे कॉन्टैक्ट नंबर हैं ऑलरेडी, जो जिनके पास मेरे कॉन्टैक्ट नंबर हैं और जो मेरे स्टूडेंट हैं वो मुझे व्हाट्सअप कर दे तो मैं उन्हें व्हाट्सअप के ऊपर भी सारी इन्फॉर्मेशन शेयर कर दूँगी। Thank you all.